मंद का डर कैसे निकाले इस बारे में मैं अभी आपको कुछ जान करें देने वाला हुता कि है कि हमारे मंद में काफी डर बैठे वे रहते हैं जैसे लोग क्या कहेंगे कि हम फेल हो जाएंगे गिर जाएंगे यहां हमको सफलता नहीं हासिल होगी यहां कि एक्सिडेंट हो जाएगा आसे काफी सारे डर हमारे मंद में रहते हैं और हम ऐसे दरावने रहते हैं और वो तो मुनश्य की एक सामन्य बात है कि डर लगे रहना और डर की वज़े से हम बहुत सारे काम अच्छी तरह से करते हैं आ में एकसिडनन का डर है यह हमारा जो वेहिकल si car जाकर है वो बराबर हम चलाएंगे की वह को डर है काफी इसफेल हो यह कर के तो डर हो धाया करें काम करें मगैं यहां है कि कभी cardboard को कुछ लोग से कंगissions में कर तोंसु ना इत्ना डर method क् analytic कि अंको तो उनको डर लहता है कि पुब्लीक प्लेस में जाने कि लोगों को लोगों को डर रहता है खिडे मकोडे, जैसा चिकली का डर रहता है, फिर कुछ लोगों को रहता है कि जैसा मेंडा के उसका डर रहता है, या खिडे मकोडे जो छोटे-चोटे रहते हैं उसका डर लगे रहता है, कोई लोगों को कुत्तों का डर लगे रहता है, तो देखा कि उनको डर लगता है, तो आपजेक्ट या प्रानी दिखता है तो बहुत डर जाते हैं। उनको उनके सामने भी रहना मुश्किल हो जाते है। तिरकुछ लोगों को कुछ जगह का डर है। जासा उनको एक चार लोगों के सामने बात करना उनको बहुत जगह डर लगा। कि यहां सैज पर जाके भाषान करने का इसले से लिए कुछ लोगों धवननीकोब्यं ए ले ribbon को डर रहता है। वो अकेले नहीं रह सकते कुछ लोगों को डर रहता है अंदेरे का रहता है तो यह उनका होता क्या है कि यह जो डर है कुछ लोगों को रहता है कार में सफर करने का कार में जा सकते नहीं हो विख लोगों को लोगों का डर रहता है तो बड़ा अधिकरी है अफिसर है या बड़ा कोई वक्ति है या दिखने में कोई बड़ा है कुछ लोगों को डेड़ बॉड़ी का लोग मरेवे आदमी का यह लाश रहती है तो वह कहीं कोई व्यक्ति मर जाता है उनके घर में पसंद नहीं करते हो वह जाई सकते ने उनको उसका टर रहे लगे रहते हैं तो इसे काफी सारे डर लोगों को है और डर लगना कोई बुरी अब प्रॉब्लम के आए कि वह थोड़ा डर आ था ठीक है तना डर उनको है कि वह सिच्वेशन से वह एक तो भाग जाएंगे वह सहन नहीं कर सकेंगे और उनको मुश्किल है कि काम करने तक इसमें वह सिच्वेशन वह प्रसंग वह वातावरन सामने आता है या वह किडे मक जकन हो जाएंगी हाथ कापने लग जाएंगे पसिनात्तर हो जाएंगा घबराड हो जाएंग। बेचेन हो जाएंगे और कुछ भी करके वहाँ से आग जाने की कोशिश करेंगे कि वह रहने का नहीं. वहां जा भी सकते हैं और लिए इतना डर उनको लगा रहा है तो अभी यह जो डर है उनसे वह व्यक्ति का जीवन पराबर चलता ही नहीं है वह व्यक्ति को प्राब्लेम ही है वह काम नहीं कर सकता नार्मल काम नहीं कर सकता नार्मल फंक्शनिंग नहीं हो सकता और यह डर की वज़े से उसके आजू-बाजू के इर्गिर्ग के लोगे उन अन्ना कारण है, मतलब इना कारण है, अन्ना कलनी है, ऐसा क्यों होता है पता नहीं, गर ऐसा बोलते हैं, कि वह उनको बच्पन में ऐसी कुछ तभी बात होगी, कि इसके वज़े से डर उनको दिमाग में बढ़ जाता है, कोई कंडिशनिंग हो गया, बात होगी, तो उसके पांच करोर लोग, उससे भी ज़्यादा है, मतलब एक्जेक्ट, आकड़ा तो मैं बता नहीं सकता हूँ आपको अभी, पांच करोर लोग कम से कम, ये डर के, मतलब अती, डर के, डर है, डरावनी चीज़, फोबिया है, उसको बोलके हूँ, तो फोबिया की मरी है, या उसक क्या मिलने को जा सकते हूँ, तो फोब ये शोशल एंग्जैटी, डिसॉर्डर कीृश्या गोलते है, तो सोसाइटी में शन्माज में जा सकते हूँ, तो अक्सर उंको दिखा जयाता है कि वैट्तिय हमें कभी बाहर दिखा जाते हिताए नहीं, पूछते कि किवे क्यों की श मिलने जूने के लिए über Chad में दिखेंगे। और यह चीज जो है प्रसंगे घालते रहते हैं। अमरिका में पचास लाग हुत अ कम से कम इस मरीष के सिकर रहे है। यह पया कैसे हुआ डर कि खुष्टवी अकिद में भूत कार में कुष्टवी ऐसा हुआ यह लोगों ने उसको भी सुन लिया और उसके वज़ेसे वह डर हो गया, जैसा कि उनका ऐसा हो जाता है, पुझा उनका करीब का व्यक्ति हाट अटेक से मर जाता है। और वो सब चीज वह देखती, उसको ले जाना, डॉक्टर के ट्रब दे जाना, आईसी भर्ती किया, बदेखने के बाद में उसका भुती भ weren'thi हो गई, उसके बेखने के बाद में उसको इतना डर लगए रहता है, इसमें सब इखने निपने मेघ जैता है। इसके बाद में कभी भी किसका भी उनके बंग में बाल बाद में बाट ईक मॊझे कभी नियुका खो खिल नियुक्न की दिमाग में आ। successfully उनके मा, पिता जी या दादा, दादी, ना, ना, ना नी, मतलब कोई तो भी वेक्ति घर में ऐसा रहता है, कि जिसको ये डर रहता है, ये फोबिया की विमारी रहती है, और उसके वज़े से बच्चों को भी आता है, मतलब यह लर्निंग है, शीखना हो जाता है उनको, और उसकी वज़े से उनको बिमारी आती है अब कुछ पता है कि जैसा हाट एटा का किसे मैंने बताया जैसा चिपकली का भी बहुत लोग उनको डर है जब हमारा रोजबरा की जिन्देगी में यह वह डर उनको प्रॉब्लमेटिक है वह समस्या हो जाती है तो उसका इलाज करना भी जरूई है वह तो इसका इलाज में दौ तरस से होता है एक की दवाईयां और दूसरा है उसको मानसुपचार उसके साथ मानसुपचार में एक तो बीविए रिपी होगी फिर सम्मोह नुपचार हो या कांसिलीं दवाईयां जो है जो है झानको इतना डर लगे रहता है कि वो उससमें कुछ भी नहीं कर सकता थे इसके लिए फिर हम उनको कोई दवाईयां देते हैं कि इतना डर लगा उससमें गुली है कि वो जबान के नीचे रखो और तुरंथ वो मुझ में पिखल जाएगी तुन में जाएगी उसका डर निकल जाएग तो ऐसी गुलियां रहत आप पसीना इतने हाथ कातना कि उसको रहना ही मुश्किल हमा तो ऐसी दवाईया खाते हो तो यह सब शिम्टम्स जो है यह लक्षन है वो यह उनके अच्छे होगे तो वो शान्ती से अभी सोच सकते तो इतना दवाई का इलाज ज़िए दवाई की दें लेना दवाई मानसो मुझे आप एक इसमें होता गया है कि हम गोलते हिसका कारण ज़िए को वह फूब हाई का यह कंडिशन इतना हुई और वो गटना हुई और उसके साथ साथ वो जो प्रसंग था वो जो अतावरेंधा उसका मतलब धरावनी घटना हुई उसका तैना होगे उसका थेरावनी करना पड़ता है तो उनका को डी सेंसिताइजेशन करना पड़ता है ताकि उनका रग होजा है तो उसके लिए और पेद करो दिकंडिशिएनिंग करें उनको cognitive behavior therapy देते हैं, जिसमें अलग-अलग behaviors, वर्तण उप्चारम जैसा बूल सकते हैं, तो वह हम उसको देते हैं, उसके साथ सम्मोल उप्चार भी होता है, सम्मोल में होता है कि हम उसको hypnotize करते हैं, सम्मोल करते हैं, और सम्मोल करने के बाद में उसको visualize करने के लिए बुलते वो situation visual है, मतलब वो situation की कलपना करो, जिसमें उनको डर लगे रहता है, मतलब इदर वो वेक्ती पुरा hypnotized है, पुरा relaxed है, पुरा completely relaxed, body उसकी relaxed है, पुरा बदन उसका relaxed है, और relaxed सवस्ता में, जब उसको कोई डर नहीं है, उसको हम बोलते हैं, तो visualize करो, कलपना करो, कि वो जो situation ह इसका आपको डर लगे रहता है, वो situation अभी आगे है आपके सामने, मतलब डरावनी situation है, वो relaxed, डरावनी situation है, वो relaxed, डरावनी situation है, वो relaxed है, एसा बार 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 हम करते दो, उसका deconditioning हो जाएंगा, तो यह visualization की process है, सम्मो नुक्चा में, सम्मोई तवस्ता में, उससे वो आके वो होंगा नहीं, तो उसको हम बोलते हैं कि घर में भी आप करो यह इलाज, और जब आप घर में भी यह practice करेंगे decensitization की, या सम्मो नुक्चार की, तो एक 6 हपते में या 8 हपते में उसको फायदा होना शूरू हो जाए, इसमें तुरंद उप्चार नहीं है, मतलब हम तो निर्धार गुरू, उसका पकाई निर्धार करके, कमिटमेंट करके, क्योंने हमको अच्छा होने का है, ऐसा करके, जब आते रहते हैं लोग, week by week, अपते के अपते आते हैं, इलाज करवाते हैं, और उनका जब कमिटमेंट रहते हैं, वचंत बद रहते हैं, तो इसमें करके अच्छा हो सकता है, लेडिस को यह विमारी जदा होती है, तो उनको भी दिरे, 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 करके, वो उनका इलाज अच्छा होते, मतलब मुझ अफ्डा रहते हैं, निकल जा सकता, तो मेरा जब आवान है, कि हर वेक्ती नहीं नहीं मान के, कि भई, मैं क्या पागल ह तहई होलों और पारों करते हैं इसका आपको ड्याश मुश्म थे साउख करता है तो इसका जीवन हए उसका पूरा अधिक के प्रह सक token का हुए है आपको जानकर पर हमत्वास कॉने है कि प्रेल को प्रहां है आप यूट्यूब को भी जो चैनल है मेरा इसको आप लाइक करो शेयर करो ताकि मेरा उप्देश है हैं और ke चैनल हो सवाल होगा तो यह अपो मिलाएंगा आप सकते हैं आप सकते हैं आप सेब्सक्राणि द्यूंतो को यह जेल सकते हैं आपने यह सुन लिया उसके लिए थैंक्यू वेरी मुच्ट। वाय वाय सी यू।